मोधी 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 क्या है यह वोगारिया में यहां के गुमराह कर दिये यहां की जनता गुमराह होने वाली है धगरिया में गुंडाराज स्तापित नहीं होगा जिसमें 55- 56 साल तक कोंगरेस का साथ नहीं है सारी चीजों कि इनों ने बेढ दिया वजबा वाले के समरे ने मागाई देख रहा है मागाई से लम परेसान है मुदी जी को देश में काम नहीं किया है अगर कुछ किया है तो इसवार खगरिया में क्या होगा साथ तारीकों यहाँ पे मद्दान होने हैं दो दिगज इस बार मैदान में एक राजस्वर्मा है LJPR से वहीं दूसरी ओर इंडिया गठ बंदन से CPIM से संजया कुश्वाहा जी है इस बार खगरिया की जनता किनको आशिरवाद देगी खगरिया के अपने क्या मुद्दे हैं और साथ में जो मोदी जी लगातार कर रहे है उपर देखिए तो मोदी जी का कितना आशार है खगरिया में मोदी के नम पर कितना भोट होगा या फिर अस्थानिया मुद्दे हावी होगा क्या नाम भी आपका नहीं है नहीं हो शुटकपर नहीं का बेटा है गश्या का नहीं के रहेगा निखेंगे अपना एरिया को देखेंगे बसके बेटा कुछ अपने जिताएंगे जमीन पर देखेंगे हमारा परतियासी खगरिया का बेटा है जमीनी नेता चाहिए आप लोग क्या नाम होगा आपका परसांत कुमार युवा है मोधी हर हर मोधी घरगर मोधी युवा सब करता था चौदा में इस बार नहीं कर रहे हैं आप लोग सही बात है लेकिन अब लोग नौजगी अभी तक भी रही निराजगी रहेगा आप संभाब सकते हैं तुमारी जी कहते हैं कि आप लोग मांगी नहीं नौकरी दिजिए आपके पास इन्वेस्टमेंट रहेगा तब न मालिग बनियेगा ऐसे बन जाईएगा आओ लोन दे रह एंद मिद्रा लोट यहां से केवल संजे कुष्बहा का लाहर और भारी मतोस वो जिट विजय होंगा एक दम बिल्कुल खगरिया में खेल हो यहां से संजय कुस्वाहा क्या बोले हमें मेरा नाव है परमोद राइजी है आपकी राय क्या है यह बता हिए राय हम रहा है कि अब बहुत भारी बहुत से जितेंगे और मोदी मोदी है किया देश के पिम उससे ज्यादा बढ़ियां देश के पिम मन मोहन सिंग था जो कि उसके समयम आर्थ विवस्ता का बहुत अथी था अब अभी डीजी पी बताएए लेकिन लोग बुर्बक है मोदी राम राम के नाम हो जब जिसको अत्म बल घ्णता है तब भगबान के सहरा लेता है अब पुजा करने के लिए अब ताक कोऊँ और मिया ने ह्मिया के लोगों के पास क्या क्या चाहिए हूँ हो क्या है क्या है यह हमको दस बरस के दर्वियान में आप ही बता दीजिए कौन ऐसा कम किया है अच्छा दिन क्या अभी अभी जो है सगेस है बारेश और अथी कांग्रेस की सरकार में दूहजार चौदे पन्रह में गैस का दाम था सारह 400 रुप यह और खाद का दाम देख लिए जो चौदे पन्रह में खाद का दाम दीएपी था 700 रुप यह वह पाटास था 500 रुप यह वाजबा वाला तो हवाई पर उड़ा है बाजबा वाले के समने नहीं मागाई देख रहा है करूँ तेल का दाम है दो 200 रुप लीटर अब शॉटे बीट्वा गया है और मोगाई से लंब में मागाई से व मागाई से दूर्म परसाद है थरी वोधीजी कोई देश में काम नहीं किया है आप ही बताए murad जी दसवरत में क्या कौन सा इसा कंम किया है आप पस्देजेगह जाते जो आज पहले हुँ आडानी अम्बानी विश्व में पनरामा सो सोलामा अस्थान पर था करोरपती में अभी आडानी एक नमर उपर है इमोदी की चलते मोदी सब कुछ बेच दिया उसी कि यहां हाथ बेच दिया रेल बेच दिया हवाई अटा बेच दिया कौन कोन ऐसा है जो ओने पहुंच किलो दाना अरे वही सरकार कॉंग्रेस सरकार नहीं किया था दूर पर चीन पर जड़िया अग्दमकि चाहिए अपने क्या मुद्दे हैं यहां के कौन भीकास करेगा लाकर या का देखिए ऐसा है ना कि मुद्दा तो आपको मालूम है बेरोजगारी और महेंगाई और ओरतों के साथ महिलाओं के साथ जो दुराचार हो रहा है यह अहम मुद्द्ध हैं और विकास की रही बात तो अब तक तो जो विकास हुआ वो आप जानने है कि क्या विकास हुआ 42% यूवा जो है ने बेरोजगार आज खड़े है रोड़ पर सड़कों पर डिग्री लेके घूम रहे हैं पिछले 10 सालों से अब ये परिवर्तन की लहर चल लही है तो इस बार मुद्दा रोजगार का है रोजगार और बढ़ती हुई महंगाई और भर अश्टाचार ये अह तो इसलिए जो है आज का जो है ना आज का अहम मुद्दा जो है वो जो है आपको बढ़ती हुई महंगाई के खिलाप किसानों में जो किसानों पर जो आत्याचार हुआ सवाल यह है कि मुद्दी जहां भी जा रहे हैं राम मंदिर का मुद्दा उच्छाल रहे हैं कि मुस्लिमों को काई से लेके जमीन तक देदेगी कंग्रेश सब संपत्ति देदेगी अच्छा यह बताईए यह आजाद हुए भारत वार्स को 75-76 साल हो गया जिसमें 55-56 साल त आप बताईए तो जरा सारा सारा इंफ्राइस्ट्रक्चर कॉंग्रेश का दिया हुआ है उन सारी चीजों को इन्होंने बेचा सारी चीजों को बंदरगा हो रेल हो सेल हो बेल हो सारी चीजों को इन्होंने बेच दिया हम तो सिक्षा हम तो सिक्षा से जुड़े हुए हैं जाएए कोले जो इन्वस्टी का क्या हाल है आई-आई-टी आई-एम और न इनाइटी वगरे में पद्ध खाली पड़ा हुआ है एमसे में जो है डॉक्टरों के पद्ध खाली पड़े हुए हैं ना सवास्त है ना सवास्त है ना सबस्टान भारत में भारत कि ये संस्कृति सबस्क्राइब जब तक घुम्राह करना था गुम्राह कर दिये यहां की जंता गुम्राह होने वाली नहीं है किसानों के साथ ने आए हो हमारे महिलाओं के साथ ने आए हो बोलने के लिए तुमना नहीं है हम भी बोलते हैं 500 पर खगरिया में गुंडा राज अस्ताफित नहीं होगा बाउन है गुंडा राज किसका गुंडा राज है राजेस वर्मा जो है आधितन अपरादी है वो खुद अपने चुनावी हल्पनामा में लिखे हैं कि मुझ पर बारे केस है खगरिया में गुंडा राज और गुंडा बैंक चलाने बालो अस्ताफित नहीं होगा यहां सुसा पास्मान का कोर बोक है दलीस समाज और दलीस समाज पर दो भुख जादा आत्या चार की है फिर भी उनको टिकर दिये है पुरा दलीस समाज हम लोग के साथ है जिराक के नाम पर वोट नहीं करेंगे और गोधिंद कुमार निटिश कुमार है राजेस वर्मान त्यस करोड मे टिकट खरिदा है चिराग पासमान से और यहाँ अनाप सनाप पैसा खर्चा कर रहा एक एक पैसा जनता का है और हमारा सांसद अगर बनेंगे संजय कुछ वहा तो उसका कुरकी जबती होगा एक एक पैसा जनता का जो है उसके घर से निकाला जाएगा यह पैसा जितना पैसा अमजनता का पैसा है एक एक पैसा के लिखे लिए उसका कुरकी जर्टी किया जाएगा घर जब्त किया जएगा राज 100 ता कर रहा है को जो हिंदू-मुसलिम का तिलिस्म है वह इस वार बुझता हुआ दिख रहा है आपकी क्या पर्तिक्रिया है पुरे देश में जहां से भी आप हैं कमेंट केजिए और खगरिया सिरी आप हैं ठेगा है कि क्या मुद्धे होने चाहिए किन वातों को लेके जनता को वोट करने चाहिए पुरी बाचीत पे पतिके दिखेगा रवी मेहता नेशनल दस्तक खगरिया नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निसल दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करे, लाइक करे, कमेंट जरूर करे